हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो आज की हमारी इस हेल्पफुल वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि जो हमारा ahuja का जो lmt driver होता है, तो वो lmt driver आपको कैसे उसके अंदर का जो डायफ्राम होता है वो जल जाता है, तो हम बदलने में क्या गलती करते हैं, कितने चीज़ों को, कितने पॉइंट को हमको अच्छे से देखना होता है ताकि हमारा डायफ्राम नहीं जले, अच्छे से वर्क करे वो उसके अंदर का ट्रांसफार्मर। कई भाइयों को ये प्रॉब्लम आती है कि उनका ट्रांसफार्मर जल जाता है, कई भाइयों को ये प्रॉब्लम बार बार डायफ्राम जल रहा है। तो ये सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा और इस वीडियो में, ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल आपके लिए होगी। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो ahuja का जो ओरिजिनल ट्रांसफार्मर होता है उसकी पहचान क्या होती है, कहाँ से उसको पहचान कर सकते हैं कि ये इसका ट्रांसफार्मर है जो ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है, कहीं आपको और डुप्लीकेट ड्राइवर तो नहीं मिल गया है। तो इस चीज़ों को आपको पूरी को स्टेप बाय स्टेप देखना है और कॉइल की फिटिंग कैसे करनी है, वो फिटिंग की वीडियो आपने बहुत सारी यूट्यूब चैनल पर देखी होगी, लेकिन मैं इसमें जो आपको बताने वाला हूँ ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल एक अलग वीडियो होगी। ये चीज़ मैंने जो वीडियो में बताई है वो किसी भी चैनल पे किसी ने नहीं बताई है, तो मैं वो आपको वो चीज़ें बताना, वो सीक्रेट बताने वाला हूँ कि इसको हम कैसे अच्छे से ड्राइव कर सकते हैं, कैसे अच्छे से चला सकते हैं ताकि आपका कोई भी नुकसान नहीं हो। तो बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट आप वीडियो को पूरा देखेंगे और कहीं भी वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। तो चलते हैं, मैं आपको पूरा लाइव दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये देख लीजिए, ये हमारा lmt ट्रांसफार्मर है। तो इसको मैं सबसे पहले मैं जल्दी वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर रखा है, इसलिए वीडियो मैं जल्दी ही आपको दिखाऊंगा। तो इसमें सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। तो खोलने के बाद मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से इसको हमको क्या चीज़ करनी है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सारे पॉइंट बताऊंगा। तो आपको वीडियो को इसके बिल्कुल भी नहीं करना है, मैं पूरी एक एक कमी बताऊंगा जहां पर ड्राइवर में कमी हो जाती है धीरे धीरे और ये हमारा ड्राइवर जलने लगता है और हमारा ट्रांसफार्मर भी जलाने लगता है। तो मैं सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो सबसे पहले देख लीजिए, मैंने इसको खोल लिया है। खोलने के बाद देखें जो वायर कनेक्ट होते हैं, अभी तो हमारे पास ऐसे ही रखा हुआ था, ख़राब है, तो मैं इसके माध्यम से आपको बताऊंगा कि किस तरफ से आप कैसे इसमें आपको रिपेयरिंग करनी है। तो इसमें देख लीजिए दोनों साइड जो वायर होते हैं, मैं आपको वायर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये वायर जो कनेक्ट होते हैं देख लीजिए, तो एक साइड का आपको जो वायर दिखाई दे रहा होगा, ये वायर पर टैप लगा होता है, देख लीजिए इस पर टैप नहीं लगा हुआ है, तो ये हमारा मैग्नेट से टच हो सकता है, लगाने पे हमारा मैग्नेट से टच हो जाता है, और उस साइड से भी मैग्नेट से टच हो जाता है, जिससे हमारे ड्राइवर में प्रॉब्लम हो सकती है, हमारा ट्रांसफार्मर भी इससे जल सकता है। उस साइड का हो जाएगा और इस साइड का भी टच हो जाएगा तो जल जाएगा। तो देख लीजिए ये वायर है, ये बिल्कुल नंगा वायर है, इसमें कुछ भी नहीं लगाया गया है, टैप वगैरह इसका निकल चुका है क्योंकि ड्राइवर पुराना हो चुका है। तो हम एक क्या करते हैं कि थोड़ा टैप लेते हैं और टैप को इससे पूरा का पूरा इसको टैप से हम ढक देंगे, तो इससे फिर ये हमारा उससे टच नहीं होगा। इसमें टैप लगा हुआ कंपनी से आता है, लेकिन जब ड्राइवर पुराना होता है, बार बार खुलता है, तो ये इसका टैप ये निकल जाता है। तो हम ऐसे ड्राइवर इसको काट लेंगे और काटने के बाद हम इसको लगा देंगे। तो इस तरह से देख लीजिए इस साइड का जो हमारा है इसमें देख लीजिए पूरा लगा हुआ है पहले से, कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
तो इसको कुछ नहीं करना है, लेकिन उसमें नहीं लगा था तो उसमें मैंने ग्रीन वाला टैप काट के उसमें लगा दिया है, तो अब उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। अब हम देख लेते हैं इसके अंदर। तो ये स, ये पहली चीज़ आपने ध्यान से देखी कि इस चीज़ को हमको ऐसे पहले ये चीज़ पकड़ना है कि यहाँ कहीं कटा तो नहीं हमारा। अब हम इसके जो मैग्नेट है इसको मैग्नेट को खोलते हैं और मैग्नेट में आपको कहाँ देखना है, ये पॉइंट आपको देखना है। तो मैग्नेट में आप देख लीजिए दोनों साइड ये जो प्लेट है इस प्लेट पे दोनों साइड देख लीजिए टैप लगा हुआ है। तो यहाँ जो हमारा डायफ्राम होता है उसका वायर यहाँ निकला होता है, देख लीजिए डायफ्राम पे वायर इस साइड से होता है। हो सकता है कि वो वायर यहाँ नीचे टच कर जाए बॉडी से और यहाँ से दोनों अर्थ और फेस हमारे दोनों मिल सकते हैं। इससे भी हमारा यूनिट ड्राइवर ख़राब हो सकता है, हमारा ट्रांसफार्मर जल सकता है। तो यहाँ पर टैप लगा हुआ होना चाहिए। देख लीजिए यहाँ पर ये वायर दिखाई दे रहा है, इस पर इस साइड से लगता है ये उल्टा, तो ये वायर कभी इससे टच हो जाता है। तो यहाँ पर टैप होना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे आपका टैप नहीं लगा हो या कट जाता है बार बार खोलने लगाने पर रिपेयर करने पर तो कट जाता है, तो यहाँ पे आपको उसी प्लेट पे आपको लगा देना है, यहाँ आपको कुछ नहीं करना है। तो वहाँ प्लेट पे यदि टैप आपका कट गया है, कहीं कुछ कटा हुआ दिखाई दे रहा है, तो आप निकाल के उसको और दोबारा उतनी फिटिंग का काट के वो यहाँ पे इसको लगा दीजिए। तो ये वायर फिर हमारा नीचे टच नहीं हुआ, इस तरह से आप फिर उसको लगा देंगे। तो ये हमारे इसमें जो मैंने आपको बताई है दो चीज़ें हो जाती हैं। ऊपर देख लीजिए, ऊपर पहले वायर निकला हुआ रहता था तो वो हमारे मैग्नेट पर टच करता था, लेकिन अब कंपनी ने इसको आगे तक दे दिया है प्लास्टिक का बना के, तो अब उस साइड से टच होने का कोई भी सवाल नहीं है, अब टच नहीं होता है। लेकिन जिस भी डायफ्राम में अगर उस साइड से वायर है तो जो हमारा मैग्नेट होता है, तो यहाँ देख लीजिए, यहाँ तो हमको एक क्लियर करना है, दोनों को अच्छे से टैप काट के वो लगा देना है ताकि हमारा कहीं से वायर टच ना कर जाए डायफ्राम का। इसके बाद हम देख लेते हैं, अब हमको देखना है मैग्नेट। तो मैग्नेट पे यदि आपका डायफ्राम में तार टच होने का कोई प्रॉब्लम है, देखिए इसमें टैप लगा हुआ है दोनों साइड, तो आपको जो कॉयल रखनी है तो इस टैप पर ही दोनों साइड के जो टर्मिनल हैं वो इसी की सीध में रहें। और यदि यहाँ का भी टैप कट गया है और तो आपको यहाँ भी दोनों साइड टैप लगाना पड़ेगा, नहीं तो आपका ये प्रॉब्लम करेगा। तो दोनों साइड ऐसे टैप लगाइए जहाँ से हमारे दोनों टर्मिनल यहाँ से निकलते हैं। तो कॉयल को आपको इस पर ही रखना है और इसको अच्छी तरह से एक मोटे कागज़ से जो डायफ्राम में निकलता है आप उसी कागज़ से इसको अच्छे से साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी पार्टिकल इसमें ना रह जाए, कोई भी कंकड़ कुछ भी इसमें ना लगे। और दूसरी चीज़, इसको हमको जो रेगमाल होता है रेगमाल से साफ़ नहीं करना है, नहीं तो रेगमाल के कण होते हैं जो इसमें चिपक जाते हैं, तब भी और प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें, रेगमाल कभी भी इसके अंदर ना डालें, नहीं तो रेगमाल से आपका डायफ्राम परमानेंटली डिफेक्टिव हो जाएगा और ये उसको आप कभी से ठीक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो उसके जो लोहे के कण होते हैं वो उसमें चिपक जाते हैं और फिर नहीं निकलते हैं कभी। तो रेगमाल का इसमें यूज़ बिल्कुल भी ना करें, अच्छे से उसी से साफ़ कर दें।
और उसको फिर इस तरह से आप ज्यों का त्यों फिटिंग करके और आप इसको लगाएंगे। तो अब फिटिंग का आपको ध्यान रखना है कि फिटिंग में क्या आपको सावधानी, देखिए इसको लगाइए और घुमाया, इसको रख दिया और थोड़ा इसको घुमा लेंगे और फिर इसमें जो है नट हैं, नट डालेंगे, आमने सामने के नट डालेंगे पहले, और फिर ये आमने सामने के हाथ से ही इसको कसेंगे, जहाँ तक हमारा कस पा रहा है तो उसको हाथ से ही कसेंगे। तो हमने हाथ से देखिए इसको कस दिया है। अब हम पेचकस से यानी स्क्रू ड्राइवर से इसका यूज करेंगे तो आमने सामने के हुए कसेंगे ताकि हमारा चारों तरफ एक सा बैठे, कहीं तिरछा ना रहे, नहीं तो इससे भी हमारा डायफ्राम घिसने का या कटने का प्रॉब्लम हो जाता है। तो इसको भी आपको आमने सामने को अच्छे से करना है ताकि आपकी कॉइल चारों तरफ से अच्छी बैठ जाए, जो डायफ्राम है वो अच्छा बैठ जाए, ताकि हमारी साउंड क्वालिटी भी क्लियर आए। यदि डायफ्राम हमारा तिरछा रहेगा तब भी हमारी साउंड क्वालिटी इससे दबी हुई आ सकती है, यानी आवाज़ कम आ सकती है। तो इसको अच्छे से आपको ऐसे बैठा लेना है। अब इसको पेचकस से सहायता है, क्योंकि ये अगर टच हो रहा हो इसमें तो वहाँ पे थोड़ा पेचकस से ऊंचा कर दीजिए, फिर इसमें वायर लगा दीजिए। देखिए अब इसमें हमने टैप लगा दिया था तो कहीं भी आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसको पूरा ढक दिया है, कहीं भी इसको निकलना नहीं है। और फिर हम इसको जा कर के और इस पर कनेक्ट कर देते हैं। तो अब ये टच होने का यहाँ से प्रॉब्लम ख़त्म हो गया। तो यहाँ से अब हमारा जो हो चुका है ये बहुत ही अच्छा काम हो चुका है। तो आपका इस प्रकार से अगर कोई भी फॉल्ट आपके इसके यहाँ अब बनने की कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी संभावना यहाँ पे नहीं रही है, तो कोई फॉल्ट अब यहाँ से नहीं होगा। बाकी आप इसको कनेक्शन कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका जो ओरिजिनल ट्रांसफार्मर होता है, तो ओरिजिनल ट्रांसफार्मर कैसा होता है, उसकी क्या पहचान होती है, तो उसके बारे में आप देखेंगे। तो आप लोगों ने इस चीज़ का ध्यान नहीं दिया होगा क्योंकि ना मार्केट में बहुत ही नकली माल चल रहा है और कुछ जो दुकानदार हैं वो ट्रांसफार्मर भी चेंज कर देते हैं। तो देख लीजिए ट्रांसफार्मर, इसकी पहचान होती है इसके पीछे का जो इसका सीरियल नंबर होता है, ये सीरियल नंबर इस पर डला रहता है और बाकी इस ट्रांसफार्मर की कहीं से कोई पहचान नहीं होती होती है और ना ही इस पर कहीं ahuja लिखा हुआ होता है। सिर्फ इसके सीरियल नंबर का पीछे से आप पता कर सकते हैं कि ये हमारा ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है। तो ये इस पर देख लीजिए पीछे सीरियल नंबर दिया हुआ है और ये टेस्टेड ओके ahuja लिखा रहता है, तो वो हमारा ख़राब हो गया पानी से, कई बार इसमें पानी भर चुका है लेकिन ट्रांसफार्मर आज तक नहीं जला। और इसमें देख लीजिए ये कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर का नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा, इस नंबर का इसमें कैपेसिटर डाला है, जिस भाई को जल जाता है तो इस नंबर का कैपेसिटर खरीद के वो डाल सकते हैं, ख़राब हो सकता है तो इसको भी आप चेंज कर दें, इससे भी आपकी जो क्वालिटी है इससे भी फ़र्क पड़ता है। यदि ख़राब हो गया है तो इसको चेंज कर देना पड़ता है। तो इसके बाद वैसे ये 99% तो बहुत साल तक चलता है, 10-12 साल 15 साल तक तो कुछ नहीं बिगड़ता है। किसी फॉल्ट की वजह से ये ख़राब हो सकता है, वैसे ख़राब होने का इसमें कोई भी चांस नहीं है।
तो इस तरह से हम यूनिट ड्राइवर को ऐसे रिपेयर करेंगे और रिपेयर करने के बाद उसको फिर हम कनेक्शन प्रॉपरली कर देंगे और कनेक्शन करने के बाद उसको फिर हम चलाएंगे तो हमको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये ये ड्राइवर हमारा था, ख़राब पड़ा हुआ था, तो मैंने इसके माध्यम से आपको बताया ख़राब कुछ नहीं है, वैसे उसमें कनेक्शन वगैरह कटे हुए हैं, केवल कनेक्शन करना है तो मैं बाद में करूँगा। मैंने आपको इसलिए इसमें दिखा दिया कि आप इस चीज़ से अच्छा समझ सको। और इस तरह से मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। और जिन भाइयों को कोई चीज़ समझ में ना आई तो कमेंट के माध्यम से आप पूछ भी सकते हैं। तो यह वीडियो देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और जिन भाइयों ने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। Thank you.